तो गाइस मैं स्क्रीन पर आ चुका हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों आपको दिखा देता हूँ मेरा जो मोबाइल का नेटवर्क टाइप आप देख ही सकते हो, यहाँ पे फोर जी प्लस अभी नेटवर्क आ रहा है। तो क्या करना है दोस्तों, 5G कैसे करना है चलिए आपको बता देता हूँ। पहले आपको प्ले स्टोर पर चले आना है। प्ले स्टोर पर चले आके सर्च बार पर टाइप करना है इसमें आप माई jio। माई jio लिखने के बाद आपको एंटर प्रेस करने के बाद जो एप्लीकेशन होता है माई jio एप्लीकेशन, आपको ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है अपना मोबाइल पर। Then यहाँ पे आपको ओपन पर क्लिक करना है दोस्तों। ओपन पर क्लिक करने के बाद माई jio एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन हो जाएगा। Then यहाँ पे आपको एंटर मोबाइल नंबर पर क्लिक करके यहाँ पे जो भी आपका मोबाइल नंबर है दोस्तों, आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है। Then यहाँ पे गेट ओटीपी पर क्लिक करके यहाँ पे जो ओटीपी होता है दोस्तों ऑटोमेटिकली ये डिटेक्ट कर लेगा। डिटेक्ट करने के बाद अभी आपको देखने के लिए मिलेगा अभी ये लॉगिन हो चुका है। Then इसमें मैं क्लोज पर क्लिक कर लूँगा। क्लोज पर क्लिक करने के बाद सर्च बार पर आपको यहाँ पे एक सर्च का ऑप्शन मिलेगा, सर्च पर क्लिक करना है। इसमें आपको लिखना है दोस्तों सर्च पर true five G, T R U E, then यहाँ पे 5G आपको लिख लेना है। Then आपको एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे ट्रू 5G का ऑप्शन आएगा, तो इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। तो इसमें आपको चेक 5G radiance पर आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा ये प्रोसेसिंग लेगा। प्रोसेसिंग लेने के बाद यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा अभी हैंडसेट यूज करते हैं दोस्तों, आपका यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट है कि नहीं यहाँ पे ये पूछता है। तो आपको देख लेना है दोस्तों अपना मोबाइल का सेटिंग पर जाके आपको अपना मोबाइल का जो सॉफ्टवेयर अपडेट है वो ऑलरेडी यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन में है कि नहीं आपको चेक कर लेना है। अगर आपका लेटेस्ट वर्जन में पहले से ही है तो दोस्तों यहाँ पे I have updated पर क्लिक करना है। और आप यहाँ पे अपडेट अभी तक नहीं किए हैं, लेटेस्ट वर्जन अभी तक आपको अपडेट मिला है, अपडेट नहीं किए तो आपको अपडेट नाउ पर क्लिक करके अपडेट अपना मोबाइल को सॉफ्टवेयर कर, सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। अदरवाइज दोस्तों आप सेटिंग पर भी जाके आप सॉफ्टवेयर अपडेट कर सकते हैं। तो मैं क्या करूंगा, I have update पर क्लिक करूंगा। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा great you are five G ready लिखा हुआ आ जाता है। अभी आपको क्या करना है दोस्तों, अभी आपको पता चल जाएगा कि अपना मोबाइल पर ये 5G अभी चल सकता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अभी आपको क्या करना है दोस्तों, मिनिमाइज कर लेना है। मिनिमाइज करने के बाद अभी आपको अपना मोबाइल का सेटिंग पर आपको चले आना है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। मोबाइल का सेटिंग पर आने के बाद दोस्तों एक ऑप्शन मिलेगा SIM card and mobile network, तो इसमें आपको क्लिक करना है। और जो भी आपका सिम वन सिम टू का आपके दिखाई देगा यहाँ पे सिम वन पर आप इंसर्ट किए हैं jio सिम को, तो इसमें आपको क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों एक ऑप्शन प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे प्रीफर LTE और प्रीफर 5G का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, प्रीफर 5G पर क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे जो मेरा 5G plus अभी आज हो चुका है दोस्तों, 4G से 5G plus हो चुका है। इस तरीके से आपको दिखा देता हूँ दोस्तों आपको क्या करना है। अभी then यहाँ पे मिनिमाइज करूंगा, then यहाँ पे माई jio एप्लीकेशन पर फिर से मैं आऊँगा। आने के बाद यहाँ पे इसको मैं बैक चले आता हूँ। फिर से बैक आने के बाद दोस्तों आपको दिखा देता हूँ दोस्तों यहाँ से।
देखने के लिए मैं थोड़ा सा मैं स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे unlimited True 5G लिखा हुआ है, तो इसमें आपको क्लिक करने के बाद जो आई बटन पर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा, अभी मैं unlimited 5G यहाँ पे डाटा एक्सेस कर सकता हूँ दोस्तों, चला सकता हूँ। यानी कि 5G में डाटा पूरी तरह से unlimited फ्री ऑफ कॉस्ट होता है दोस्तों, कोई भी आपको पैसे पे करना नहीं पड़ेगा। फिर 5G में आप डाटा unlimited use कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपको चेक करके अपना मोबाइल में जो भी 4G सिम से आप 5G में कन्वर्ट कर सकते हैं। और इसमें भी कोई भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपको ज़रूर गाइड करूँगा। लेकिन दोस्तों आप 5G को चलाने के लिए आपके पास 5G मोबाइल होना चाहिए, तब जाके दोस्तों आप 5G चला सकते हो। अदरवाइज दोस्तों आपका जैसे कि यहाँ पे ये जब ये जो मेरा यहाँ पे 5G मोबाइल है दोस्तों, अगर आपके पास 4G फ़ोन है तो आप 5G चला नहीं सकते हो। तो मैं आपको पहले ही बता देता हूँ दोस्तों, आपके पास कोई भी 4G फ़ोन है तो आप 5G नहीं चला सकते हो। अगर आपके पास कोई भी 5G फ़ोन है तो दोस्तों आप आराम से 5G चला सकते हो। इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे अपना मोबाइल में आप 5G को एनेबल कर सकते हैं। अगर आपका 4G सिम है तो 5G में इस तरीके से कन्वर्ट कर सकते हैं। इसमें भी आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपको ज़रूर गाइड करूँगा। ऑलराइट गाइस, आपने देख लिया कैसे अपना सिम को आप 4G सिम है तो कैसे आपको 5G में कन्वर्ट करना है, पूरी वीडियो में आपको डिटेल पर बता दिया हूँ। इस तरीके से दोस्तों आपको कर लेना है, आप आराम से दोस्तों 5G चला सकते हो। और भी ऐसे असम वीडियो देखने के लिए Dynamic Techno चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट असम वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा। वीडियो पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। Have a nice day, see you soon, जय हिंद।